Hey guys, guys, जैसा कि आप लोग जानते हैंगे, कल से जोसा की counseling शुरू हने वाली है और आप में से कई लोगों के मन में यह questions होगे कि यार हमें IIT में भी कोई इनापर seat मिल रही है हमें BITS में मिल रही है, हमें NIT में मिल रही है तो हम यह कैसे choose करें कि हमें कौनसी seat लेने चाहिए कौनसी चीज हमारे लिए perfect होगी, best होगी with respect to future and with respect to the placements तो दोस्तों, आज हम इसी बार में बात करने वाले हैं मेरे नाम है Amboj, आप देख रहे हैं Success Infinity तो दोस्तों, अगर मों विल्कुल सीधी बास्ता में बोलू तो अगर दोस्तों आपको Computer Science, Electrical, Electronics and Electronics and Communication Engineering इन चार बांचेस में से कुई भी ब्रांच मिल रही है ना किसी भी IIT में या BITS में या NIT में बिना ज्यादे इधर उदर देखे, आपको उस सीट के लिए apply कर देना चाहिए अब दोस्तों इसका reason का है मैं आपको वह भी समझाता हूँ दोस्तों आज कर IIT sectors का जमाना है हर कंपनी में आप देखेगा एक नाएक IT sales ज़रूर होता है अब जैसे ऐसे software नए नए आके जाएंगे, software developers से जरुवत बढ़ते आएगी, software engineers से जरुवत बढ़ते आएगी तो हम यह बहुत इसले देख पारें कि IT sectors में बहुत ज्यादा potential है growth का in the near future तो जो job opportunities है वो भी बहुत ज्यादा जल्दी grow करेंगी और अगर आप CS के या IT के student है तो आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा opportunities आपको मिलने वाली है in the near future during your placement अब यह तो हो गई IT sector की बाद अगर आपके पास बागी की तीम बांचे जो मैंने लिस्ट करिया नहीं electrical, electronics and electronics and communication engineering यह तीम भी है तो भी आपका scope almost उतना ही wide है जितना की एक CS या IT के student है अब ऐसा क्यों क्योंकि दोस्तों यह जो पूरा का पूरा software world है जो की पूरा का पूरा IT का sector है यह basically nanotechnology जो आपके electronics devices हैं जो आपकी chips हैं जो आपके circuits हैं उन पर काम करता है तो जैसे जैसे नए softwares आएंगे जैसे जैसे अपग्रेडेशन होता जाएगा technology में in terms of software जो hardware है जो backend में काम कर रहा है in the form of circuits in the form of chips and all उनको भी आपको धीरे तरह अपग्रेडेट करना पड़ेगा और हर sector में जैसे आसे softwares का use बढ़ता रहा है वैसे ही आपका electronics का use की धीरे तरह बढ़ता जाएगा अब मैं आपको के short में बताऊं तो जिस phone पर या laptop पर वीडियो देख रहे हैं यह वाली वो पुरी-पुरी electronics governed है जो speaker या headphone आपने लगा रखे है उसमें electronics का use है in the new future आप लोग जानते हैं कि Tesla इंडिया में आ रहा है तो electric cars आने वाली है क्योंकि resources को हमें बचाना है oil पगरा क results जादा बच्चे नहीं है तो उसमें आपके electrical का use हो रहा है आप कुल भी gadgets देख लें आपको अगर मान लीजे इस रोड याडियो कुछ ऐसी aspirational jobs में जाना है वहां पर आपके electronics का use है तो मोटा मोटा कर मैं बोलें तो electronics and electrical is that sector जो की CS की just parallel में नीचे चल रहा है और जैसे-इस CS में आपके growth होती जारी है CS IT sector में वैसे-वैसे इसमें growth होनी जरूरी है तो कि अगर यह growth नहीं करेगा ना तो एक level के बाद आके आपका जो IT sector हो भी stop हो जाएगा गरो करना तो बिलकुल सीधी बात अगर मैं short में बोलूं तो अगर आपके इन चार branches में से कोई भी एक branch मिल और यह किसी भी IIT में बिट्स में या NIT में तो आपको ले लीने चाहिए ऐसा मेरा मानना है अब कुछ exceptional cases कुछ लोग बूस्तें क्या रखें मुझे IT Bombay में chemical मिल रही है IT Bombay में civil मिल रही है तो क्या मुझे वो छोड़ना चाहिए for IT खड़कपर electrical and all तो दोस्तों अभी फूर आपकी पर डिपेंड करता है यह person to person vary कर सकता है हो सकता है कि इसको IT Bombay का tag जादे important हो than his branch तो वो IT Bombay chemical civil ले ले लेगा हो सकता है कुछ branch को ऐसे भी घ्रहना चाहता है किसी को उस branch related future में कुछ research work करना या aspirational jobs करनी है तो फिर वो IT खड़कपर electrical के लिए जा सकता है पर अगर माली आपको किसी lower NIT में chemical civil mechanical AC branch मिल रही है बिट्स में आपको CS मिल रही है या CS ने तो electrical मिल रही है तो उसमें I would recommend you to go for bits और just not for bits बट फो ब्रांच आपको बिट्स में chemical civil मिल रही है बिट्स में आपको CS electrical रही है कुछ नहीं मिल और आपको को अच्छा NIT में आपको त्रिची हो ग जंगल हो गया इन सब में आपको अच्छी ब्रांचेज मिल रही है इलेट्रिकल ECE ये सारी ब्रांचेज मिल रही है इन चारों में आपका बहुत बहुत वाइड स्कोप है आपका जो पैकेज है वो भी आपका अच्छा कहसा लग जाएगा और वो कंपनी की ग्रोथ और जो स्कोप है बहुत वाइड है तो आपकी जो सैलरी है हो सकता आपको शुरू में लोग पैकेज लगे लेकिन आपकी एक्पोनेंशल ग्रोथ होने की चांस बहुत आई है तूकि जैसे जैसे डिमांड बढ़ती जाएगी वैसे आपका ग्रोथ का रेट भी बढ़ता जाएगा तो दोस्तों अगोप कि आपको वीडियो पसंग डाही होगी आपको समयजमा आया होगा कि हमें कैसे चूज करना है अगर तो आपको यह चार ब्रांच में से कोई मिल रही है किसी भी अच्छे कॉलेज में आप उफ-पित्स एं निट बैसे जिसओ गो फॉफवर धान एवर में अच्छा placement लागे देंगी और अच्छा growth लागे तो चले दोस्तों अगर आप और ऐसा content चाहते हैं तो please mention it in the comment section आपको किस topic पर वीडियो चाहिए कौन से ऐसी चीज़े जो आपको पर्शान कर रही है लिचे mention करें comment section में you can also mail your queries your doubts to me at my mail missionfidex939 at gmail.com जो description मैंने दे रखा है तो चले दोस्तों मिलते हम लेक्स्ट वीडियो में जैहिन बंदे मातरम